राधे राधे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का हमारा विषय है एक सपने के अर्थ के बारे में। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, परंतु उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। दर्शकों, हमारा विषय है कि अगर आप सपने में पीरियड आते हुए देखते हैं तो सपने में पीरियड आना अच्छा होता है या बुरा होता है, इस सपने के बाद आपके जीवन में क्या परिवर्तन होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, परंतु उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। दर्शकों, सपने में अगर आप पीरियड आते हुए देखते हैं तो ये सपना आपके लिए बहुत ज़्यादा अशुभ यानी कि बुरा होने वाला है। इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में जो परिवर्तन होगा वो परिवर्तन आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। इस सपने के बाद आर्थिक रूप से आप कहीं ना कहीं कमज़ोर हो जाएंगे। पैसों के मामलों में आपको परेशानी का सामना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करना होगा। इस सपने के बाद आप आर्थिक रूप से कमज़ोर हो जाएंगे। अगर आप पैसों का लेन देन करते हैं तो पैसों के लेन देन में आपको परेशानी का सामना कहीं ना कहीं करना होगा, या फिर अगर आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है, कहीं रुका हुआ है, तो उस पैसे को प्राप्त करने में भी आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो इस सपने के बाद आप पैसों के मामले में सावधान रहिएगा, अन्यथा परेशानी बढ़ सकती है और आपको समस्या का सामना कहीं ना कहीं करना पड़ सकता है। दर्शकों, आप में से जो भी लोग इस सपने को देखने के बाद किसी भी नए काम को शुरू करना चाहते हैं तो किसी भी नए काम को शुरू करने में आपको समस्या का सामना कहीं ना कहीं करना होगा। तो अगर संभव हो तो बिना शांति किए, बिना इस सपने का उपाय किए आप कोई भी नया काम शुरू बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि अगर आप नए काम को शुरू करते हैं तो उस काम में आप असफल हो जाएंगे, इसकी उम्मीद बहुत ज़्यादा रहेगी। उस काम में आपको समय का साथ नहीं मिलेगा, भाग्य का सपोर्ट नहीं मिलेगा और आपको परेशानी का सामना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करना होगा। आप में से जो भी लोग नौकरी की तलाश में हैं, जो भी लोग काम खोज रहे हैं, तो इस सपने के बाद नौकरी खोजने में, नौकरी तलाशने में आपको परेशानी का सामना करना होगा। आसानी से आपको नौकरी नहीं मिलेगी और जहां नौकरी मिलेगी वो आपके लिए मनपसंद नहीं होगी, यानी कि आपके अनुकूल वो नहीं होने वाला है और वहां पर में भी आपको परेशानी का सामना कहीं ना कहीं करना होगा। तो इस सपने के बाद आपको हर एक मामलों में बहुत ज़्यादा सावधान होना होगा। आप में से जो भी लोग प्रेम संबंध में हैं या फिर दाम्पत्य जीवन में हैं, तो इस सपने के बाद प्रेम संबंध में या फिर दाम्पत्य जीवन में आप झूठ बोलने से, छल कपट करने से, अपने पार्टनर को धोखा देने से बचने का प्रयास करें, क्योंकि अगर आप ये करते हैं तो आपका संबंध कमज़ोर हो जाएगा और निजी संबंध में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो सावधान रहिएगा, अन्यथा परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इसके बाद बात करते हैं इस सपने के उपाय के बारे में। दर्शकों, इसका उपाय बहुत ज़्यादा सामान्य है। इस सपने को देखने के बाद आपको अगले दिन अगर संभव हो तो हनुमान जी की पूजा करें, बजरंग बली की पूजा करें, ताकि इस सपने का दुष्प्रभाव आप पर में कम हो सके या फिर नहीं हो सके। दर्शकों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।